हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम equal MSP पर एक बहुत बड़ी अपडेट लेके आए हैं। अपडेट के साथ में मैं आपको सिपाही से लेके सूबेदार मेजर तक आपकी पेंशन में कितना इजाफा होगा ये भी बताने वाला हूँ। सारी कैलकुलेशन मैं आपके सामने दिखाऊंगा कि आपकी अब न्यू पेंशन जो है कितनी हो जाएगी। देखिए, आप सभी को पता है कि दिल्ली हाई कोर्ट में equal MSP का केस ऑलरेडी चल रहा है। उसके साथ साथ सबसे बड़ी बात जो है वो है एक सरकारी IESL, Indian ex serviceman league, देखिए जिसको लोकसभा के में रेजोल्यूशन के द्वारा बनाया गया था, उस संस्था ने भी माना है कि equal MSP की ज़रूरत है और उसने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से रिपोर्ट मंगाई है, जिसके आधार पर देखिए ये डिसीजन लिया जाएगा कि आगे जो रेजोल्यूशन है, जो equal MSP है, वो देखिए सभी राज्य ज-, चाहते हैं या कुछ संस्थाओं का ही कहना है। तो देखिए ये लेटर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और लास्ट में मैं आपको कैलकुलेशन भी दिखाने वाला हूं कि आपकी पेंशन कितनी से कितनी बढ़कर हो जाएगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए इंडियन एक्स सर्विसमैन लीग जिसको रेजोल्यूशन के द्वारा बनाया गया था, लोकसभा में रेजोल्यूशन पास हुआ था by field marshal K M Cariappa and general K S Thimayya द्वारा, recognise by the government of India MOD, ये एमओडी के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड है and as an umbrella ex serviceman organisation. और ये एक कह सकते हैं कि पूरी तरह से जो एक्स सर्विसमैन ऑर्गेनाइजेशन है उसके लिए ये अम्ब्रेला की तरह काम करती है। यानी सबसे बड़ी अगर कोई संस्था है एक्स सर्विसमैन के लिए सरकारी, तो देखिए आप IESL का नाम ले सकते हैं। तो देखिए उन्होंने to president all state UTs ex serviceman leagues, उन सभी को ये लेटर लिखा है। ये 9 मई का लेटर है। इस लेटर की जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। इन्होंने लिखा है there are conflicting views about present rate of MSP. MSP को लेकर अभी कंफ्लिक्टिंग व्यूज हैं। सम एक्शंस या some sections of veterans are pleading for equal MSP for all ranks. कुछ वेटरन सेक्शंस ऐसे हैं जो equal MSP की डिमांड कर रहे हैं। Considering the past records and the developments on MSP, अगर पास्ट रिकॉर्ड देखें और डेवलपमेंट देखें msp पर, तो we have to express our stand on MSP, तो हमें भी msp पर अपना स्टैंड जो है रखना होगा। Till now one state unit has expressed, एक यूनिट ने उनको एक्सप्रेस किया है कि भैया equal MSP जो होना चाहिए ऑल रैंक्स के लिए, and forward a letter to us, और उन्होंने हमें एक लेटर भेजा है। फोर्थ पॉइंट है considering the demands from a section of veterans about the MSP and the tacit support for the same, we are required to review and form our own stand for the same, hearing the views of all UTs and states. यानी सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के व्यू लेकर हम अपना एक कंबाइंड स्टैंड रखना चाहते हैं। फिफ्थ पॉइंट में है in view of the above you are requested, तो इन सभी को बोला गया है कि आप अपनी रिकमेंडेशंस दीजिए, आप बताइए कि आपका क्या कहना है इसमें, किस आधार पर क्या क्या पॉइंट इसमें है। देखिए as per the point given below. पहला point, the present standing sliding scale जो msp पर है टू कंटिन्यू। अगर आप चाहते हैं कि देखिए वो सेम जो चल रहा है वही चलता रहे तो उसके लिए है। अगर आप चाहते हैं, बी पॉइंट में देखेंगे equal MSP to be given to all ranks, कि सभी रैंक्स को एक समान msp दिया जाए, तो देखिए उसके लिए भी आप अपना if yes then at what rate और percentage of the basic pay. अगर आप चाहते हैं कि भैया ये जो है बढ़ना चाहिए या चेंज होना चाहिए तो आपका इसमें क्या कहना है, किस रेट से हो या किस परसेंटेज ऑफ बेसिक पे से हो, ये भी आप बता सकते हैं। C point, enhancement with sliding scale is recommended and the rate that we should recommend for officers, JCOs and other ranks and the percentage of increase, और उसमें कितना परसेंटेज बढ़ा जाना चाहिए ये भी आप अपने रिकमेंडेशन में दे सकते हो। In case equal rates are recommended, what may be the rate and percentage pay that we should recommend. अगर आप चाहते हैं कि सबका रेट इक्वल हो तो आप क्या रेट या क्या परसेंटेज जो है रिकमेंड करना चाहेंगे। Kindly discuss the issue to all state UTs, यानी सभी को डिस्कस कीजिए। और 20 मई तक का समय दिया गया है, 20 मई तक यहाँ पर जितने भी स्टेट्स एंड यूटीज़ हैं उन सभी को यहाँ पर रिप्लाई करना है IESL को, ताकि वो अपना स्टैंड ले सके। और देखिए 25 मई को इनकी जूम के साथ एक मीटिंग होगी, उसमें जो है ये सारी बातें जो हैं डिस्कस की जाएंगी और आगे जो भी होगा यहाँ पर फॉरवर्ड किया जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर Indra Mohan Singh, brigadier retired president IESL, उन्होंने ये लेटर जो है लिखा है। अब हम देखते हैं कि अगर equal MSP हो जाता है 15,500 तो आपकी पेंशन में कितना इजाफा होगा। देखिए 15,500 अगर एक्सेप्ट कर लिया जाता है या दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश के बाद 15,500 हो जाता है तो देखिए आपको करंट msp जो है 5,200 मिल रहा है, तो डिफरेंस आपको बचेगा 10,300। और अगर कहीं इसका आधा निकालें क्योंकि ये पेमेंट में है तो देखिए 5,150 रुपये प्रति महीना की यहाँ पर आपकी पेंशन में इजाफा होगा। अगर देखिए हम बात करें एक सिपाही की, तो जिसकी पेंशन अभी 18,807 रुपये है वो बढ़कर 23,957, एक नायक की 21,244 से बढ़कर 26,394, हवलदार की 22,257 से बढ़कर 27,407, नायब सूबेदार की 26,075 से बढ़कर 31,225, सूबेदार की 31,000 से बढ़कर 36,150 और सूबेदार मेजर साहब की हो जाएगी 39,925 से बढ़कर 45,075। देखिए अगर बात करें एरियर, तो क्या इसका एरियर मिलेगा? देखिए इसकी संभावना नेग्लिजिबल है, नगण्य है, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में अगर इतना सब इस सैनिकों को, पूर्व सैनिकों को ये पैसा दिया जाए तो देखिए पॉसिबल नहीं है एरियर मिलना। लेकिन हाँ ये है कि जैसे ही इसकी घोषणा हो जाती है तो आपको उस डेट से जो है बढ़ा हुआ मिलेगा और जैसे ही orop में देखिए आएगा वो आपकी जो पेंशन है उसमें भी शामिल हो जाएगा। तो उसके लिए आपको जो नई पेंशन बन के आएगी या नया पीपीओ जनरेट होकर आएगा उसमें जो आपके msp है बढ़ के आएगी, लेकिन इसका एरियर मिलने की संभावना बहुत ही कम है। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोगों तक की जानकारी पहुँच सके। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।